हेलो नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आज की इस नई वीडियो में। आज हम मैथ्स से चैप्टर थ्री लेकर के आए हुए हैं सरलीकरण से। तो आज आपका सरलीकरण चैप्टर स्टार्ट किया जाएगा। मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, आपको पहला और दूसरा चैप्टर जो कि वर्गमूल, घनमूल एवं घातांक एवं करणी है, वो दोनों चैप्टर पहले ही पढ़ाए जा चुके हैं। अगर आपने अभी तक उन दोनों चैप्टर्स को नहीं पढ़ा है तो जा करके चैनल पे तुरंत देख सकते हैं। रोज़ आपको सात बजे क्लास दी जाती है और चैप्टर वाइज आपका जो है यहाँ पे पूरा का पूरा सिलेबस सॉल्व कराया जा रहा है। मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, अगर आप टॉप कॉलेज लेना चाहते हैं और आपको जो है गवर्नमेंट कॉलेज ही लेना है तो आप हमारे इस चैनल से जुड़े रहिएगा। प्रतिदिन आपको सात बजे क्लास मिल जाती है, तो आप लोग रोज़ सुबह सात बजे की क्लास मिस नहीं करेंगे। मैथ्स की क्लासेज आपको चैप्टर वाइज पढ़ाया जा रहा है, तो आपको डेली की क्लासेज अटेंड करनी है। तो चलिए चलते हैं आज की नई क्लास में। तो आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं सरलीकरण। जैसा कि आपको पता है चैप्टर नंबर थ्री आपका सरलीकरण है, तो आपको चैप्टर वाइज यहाँ पे सोल्यूशन दिया जाएगा विद जो है पूरे पूरे क्वेश्चंस के साथ में, और आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छे से समझाया भी जाएगा। तो आप लोग यहाँ पे जुड़े रहिएगा मेरे प्यारे स्टूडेंट्स। आज का पहला जो रूल है आपका बोर्ड मास का नियम है, और बोर्ड मास का नियम क्या कहता है आइए आपको बता देते हैं। तो बोर्ड मास के नियम में आपको जो ये बोर्ड मास लिखा हुआ है मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, इसी में सब कुछ आपका छिपा हुआ है। बोर्ड मास में B O D M A S, इन सभी जो वर्ड्स हैं, इन सभी का जो है आपका लेटर्स जो भी हैं आपके, इन लेटर्स में आपका एक एक जो है, एक एक लेटर में एक एक वर्ड जो है छिपा हुआ है। जैसा कि बी से क्या होता है, ब्रैकेट होता है। तो ब्रैकेट्स में कैसे ब्रैकेट्स खोला जाता है, अगर चार ब्रैकेट्स एक साथ में ये सभी आ जाते हैं तो इनको कैसे खोले खोला जाएगा वही इसमें बताया गया है। तो सबसे पहले आपका अगर ये ब्रैकेट आ जाता है, इसे बार कहा जाता है। अगर ये बार आ जाता है कहीं पर लगा तो सबसे पहले उसे सॉल्व करेंगे। उसके बाद आपको ये छोटा कोष्ठक यानी छोटा जो है स्मॉल ब्रैकेट खोलना है। इसके बाद आपको मिडल ब्रैकेट खोलना है और इसके बाद में आपका जो है लार्ज वाला ब्रैकेट ओपन होगा। तो ये जब क्वेश्चन आपके सामने आएंगे तो उन क्वेश्चंस में आपका एकदम से फाइनल हो जाएगा। इसी के बाद अगर आपका ऑफ आ जाता है कहीं पे लगा हुआ तो सब उसे ऑफ का जो है ऑफ का पहले जो है हम लोग सॉल्व करेंगे, उसके बाद में डिवीज़न को सॉल्व करेंगे, उसके बाद में मल्टीप्लिकेशन को और एडिशन को, फिर आप सब्सट्रैक्शन को जो है सॉल्व करेंगे। इसे हम एक हिसाब से आपको बता दें तो ये एक सॉल्व करने का तरीका होता है। बी ओ डी बोर्ड मास नियम में आपको बी से लेकर के एस तक की नीचे को नीचे को जाना है, यानी कि आपको क्या करना है, सबसे पहले ऊपर से सॉल्व करना शुरू करना है, पहले बी फिर ओ फिर डी फिर एम, इसी प्रकार से आपको सॉल्व करते आना है। तो ये आपका बोर्ड मास का नियम हो जाता है। आपके सामने जब क्वेश्चंस आएंगे तो आपका ये जो है एकदम फाइनल हो जाएगा। तो आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंस जो है यहाँ पे फार्मूलाज दिए हुए हैं, इन सूत्रों को अगर आप याद नहीं करेंगे तो आपका क्वेश्चन जो है फंस सकता है, क्योंकि अगर इन क्वेश्चन को आपको करना है तो ऐसे क्वेश्चंस जो है आपके फार्मूला बेस पे होते हैं। जैसे अगर कभी-कभी आ जाता है A cube upon A cube plus B cube upon में A square minus A B plus B square, तो आप इसे डायरेक्ट में ए प्लस बी लिख सकते हैं। अगर आपको यहाँ पे ये फार्मूला नहीं याद है तो आप सॉल्व करेंगे तो आपका टाइम भी ज़्यादा का ज़्यादा लगेगा। तो आपको क्या करना है, टाइम को बचाना है और सॉल्व करके जल्दी से आपको आंसर देना है, क्योंकि पॉलिटेक्निक एंट्रेंस एग्जाम में ऑप्शनल होता है, आपको जितने जल्दी आंसर आ जाए उतना जल्दी ही आपको लगाना होता है, क्योंकि टाइम का भी वहाँ पे ध्यान रखना होता है। तो आपको ये सभी क्वेश्चंस में जो भी फार्मूले आपको दिए जाते हैं उन सभी फार्मूलाज को आपको याद करना है, तभी आप क्वेश्चंस आसानी से और जल्दी से लगा पाएंगे। तो आपका पहला जो ये है, ये आपका काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये फार्मूला, क्योंकि इस फार्मूले बेस पे बहुत से क्वेश्चंस जो है पूछे जाते हैं। अभी आपको सामने जो है क्वेश्चन जब कराए जाएंगे उसमें भी आपको देखने को मिलेगा। अगर आपका कहीं A A cube plus B cube upon A square minus A B plus B square is equal to जो है इस प्रकार का आपको लिखा मिल रहा है, तो आप उसे ए प्लस बी में लिख सकते हैं। अगर इसी प्रकार से अगर आपका A square minus B square upon A minus B है तो उसे भी ए प्लस बी लिख सकते हैं। अगर आप इसे सॉल्व करना चाहें तो सॉल्व करके भी आप देख पाएंगे। अगर हम सॉल्व करें तो आपको पता है ए प्लस बी का होल क्यूब क्या होता है। अगर हम पहला सॉल्व करना चाहें तो ए प्लस बी का होल क्यूब का अगर फार्मूला हम लगाएंगे तो उससे हमारा जो है यहाँ पे A cube plus B cube आ जाएगा और इधर आपको पक्षांतर करके लिख लेना है, तो इस प्रकार से आपका ए प्लस बी आ जाएगा। अगर वहीं पे बात करें इस दूसरे वाले फार्मूले का A square minus B square, तो A square minus B square में ए माइनस बी होता है एक ब्रैकेट में, ए प्लस बी होता है एक ब्रैकेट में, तो आपका ए माइनस बी और ए प्लस बी यहाँ पे दो हो जाएगा और बटे में ए माइनस बी से ए माइनस बी वाला कट जाएगा, तो आपका ए प्लस बी बच जाएगा। तो इस प्रकार से आपका ये भी क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। वहीं अगर बात करें ए प्लस बी एक ब्रैकेट में, ए माइनस बी एक ब्रैकेट में कहीं पे लिखा हुआ है तो आप उसे A square minus B square लिख सकते हैं, जैसा कि अभी हमने यहाँ से आपको बताया। तो ये आपका हो गया। अगर आपको ए प्लस बी का होल स्क्वायर है लिखा तो आपको A square plus B square plus two A B के फार्मूला के बेस में आप लिख सकते हैं। यहीं पे आपके ए माइनस बी का होल स्क्वायर दिया हुआ है, तो ये सभी आपके कॉमन फार्मूलाज हैं, आपको ये पता होना बहुत ही ज़रूरी है। और अगर वही बात करें आपका जो अगला फार्मूला है, अगर आपका A upon B upon C के रूप में लिखा हुआ है तो आपको क्या करना होगा, A upon B upon C के रूप में अगर कहीं भी लिखा है तो आपको सी को ऊपर लेकर चले जाना है और ए से गुणा करा देना है और बटे में जो बी लिखा हुआ है उसको ऐसे ही लिखा रहने देना है। तो ये आपका हो जाएगा, इस प्रकार से सॉल्व कर पाएंगे। यहीं पे अगर आपका कहीं पे लिखा हुआ है ए अपान बी भागे सी अपान डी भागे ई अपान एफ, तो आपको इसे जो है इस भाग वाले निशान को आप गुणा में जब बदलते हैं तो जो ये ऊपर जो है ऊपर नीचे लिखा होता है इसे नीचे ऊपर कर देते हैं। मतलब इसका क्या होता है, जैसे अगर सी अपान डी लिखा है तो डी को ऊपर लेकर चले जाएंगे और सी को नीचे लेकर के चले आएंगे, तो क्या हो जाएगा, डी अपान सी हो जाएगा। वही यहाँ पे आपको देख पा रहे होंगे किया गया है, क्योंकि भाग का निशान जो है गुणा के निशान के रूप में बदला गया तो ये जो है उल्टा कर दिया गया। तो उसी प्रकार से आपको ये भी भाग का निशान यहाँ भी बदला गया और यहाँ भी उल्टा कर दिया गया। तो ये आपको करना होता है, ये एकदम से ईजी होता है, एकदम सिंपल होता है। आप अगर ज़रा सा भी दिमाग लगाएंगे तो ये आपका एकदम ईजिली हो जाएगा।
फिर आपके सामने क्वेश्चन आ जाता है। पहला क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है, आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। इसे जो है आपका मान निकालना है, इसका आपको जो है वैल्यू निकालना है। इसकी वैल्यू आपको कैसे निकालना है ये आप एकदम इजी तरीके से निकाल पाएंगे। तो आपको क्या करना होगा, सबसे पहले मैं बता दूं आपको करना क्या होगा। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ब्रैकेट्स में दिया हुआ है, सब एक एक ब्रैकेट्स में दिया हुआ है। तो सबसे पहले आपको ब्रैकेट्स को खोलना नहीं है, बल्कि इन ब्रैकेट्स के अंदर जो भी आपके भिन्न रूप में दिया हुआ है इसे आपको जोड़ घटाव जो भी दिया है उसे सॉल्व कर लेना है। जैसा कि आप जानते हैं, अगर हम कहीं पे भी एक प्लस एक बटा तीन लिखा देखते हैं तो आप उसे कैसे सॉल्व करते हैं। सबसे पहले तो बटे में जो नहीं होता उसे बटे में कर लेते हैं, फिर दोनों का लासा ले लेते हैं। अब लासा लेने पर इधर देखिए आपका ये वाला इससे गुणा हो जाएगा, ये वाला इससे गुणा हो जाएगा, तो थ्री प्लस वन हो जाएगा, यानी कितना आ जाएगा, फोर बाई थ्री आ जाएगा। तो इसी प्रकार से आपको जितने भी यहाँ पे ये वाला ब्रैकेट्स का हमने भी सॉल्व करके दिखाया, इसी प्रकार से ये ये सभी जितने भी ब्रैकेट्स में दिए हुए हैं सबको आपको सॉल्व कर लेना है और फिर ब्रैकेट्स के अंदर ही रखना है। सबसे पहले चलिए सॉल्व करके आपको दिखा देते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपका जो भी था वो हम सॉल्व कर लेते हैं। तो अगर हम इसे लिखें तो ये आप इस प्रकार से लिख पाएंगे अगर ब्रैकेट्स के अंदर लिखें तो। अब हमें इसे सिंपली सॉल्व कर लेना है, भिन्न जो है आप जोड़ घटाव जानते होंगे तो उसी प्रकार से आपको सॉल्व कर लेना है। जैसे अगर हम इसे सॉल्व करते हैं तो वन प्लस थ्री और जो है one plus one by three को सॉल्व करेंगे तो अभी आपको सॉल्व करके हमने भी दिखाया था, थ्री नीचे हो जाएगा और इसका तीन से गुणा हो जाएगा, तीन प्लस एक हो जाएगा। तो यहाँ पे तीन प्लस एक कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। इसे ऐसे ब्रैकेट्स में लिखते चले जाएंगे। यहाँ भी three minus one by three हो जाएगा। इसी प्रकार से आगे भी आपका four plus one by four हो जाएगा। तो हम इसे आगे सॉल्व करके आपको जो है ऐसे सॉल्व कर लेना है। हम सॉल्व करके आपको यहाँ पे डायरेक्ट लिख के दिखा देते हैं। तो आपके सामने क्या बच जाएगा, यहाँ पे अगर आप सॉल्व करेंगे तो चार बटे तीन गुणे में अब हमें ब्रैकेट पे हटा हटा देना है, हमें जो ब्रैकेट लगा है उसे गुणे के रूप में लिख देना है और अंदर का जो भी है उसे वैसे ही जो है लिख देना है। आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। तो आपको यहाँ पे देखिए इस प्रकार से आ जाएगा। फिर आपका जो भी यहाँ पे कट रहा है उसे काट देंगे। जैसे चार से चार कट रहा है, यहाँ भी चार से चार कट रहा है, पाँच से पाँच कट रहा है, तीन से तीन कट रहा है, फिर तीन एक तीन, तीन दूनी छः हो जा रहा है। तो यहाँ पे दो एक बार बच गया, दो एक बार बच गया और नीचे में हमारा पाँच बच गया। तो हमारा कितना बचा, दो गुणे दो, दो गुणे दो बचेगा और हमारा दो गुणे दो और बटे में क्या बच जाएगा, पाँच बच जाएगा। तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, चार बटे पाँच आ जाएगा आंसर। तो आइए देखते हैं चार बटे पाँच कहाँ पे दिया हुआ है। तो चार बटे पाँच हमारा सी वाला ऑप्शन दिया है, तो हमारा सी वाला ऑप्शन एकदम राइट हो जाएगा। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। इसी प्रकार से आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो ये आपको क्वेश्चन आसानी से समझ में आ गया होगा। एक बार फिर से अगर नहीं समझ में आया तो देख लीजिए जल्दी से। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं पहले जो ब्रैकेट्स के अंदर दिया है उसे सॉल्व कर लेंगे। सॉल्व करने के बाद गुणे के रूप में जितना भी जो है ब्रैकेट्स दिया हुआ है उन्हें जो है हटा देना है और गुणे के रूप में लिख लेना है। गुणे के रूप में लिखने पर आपके सारे के सारे कट जाएंगे, चार बटा पाँच आपका आंसर में बच जाएगा। तो यही आपका आंसर हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन आपका कौन सा है। तो आपको अगला क्वेश्चन अभी हमने बताया था कि आपका फार्मूला आपको ध्यान देना बहुत ही ज़रूरी है। अब यहाँ पे फार्मूला आ भी गया आपके सामने। अब आप यहाँ पे देख पा रहे हैं इतना जो है ज़ीरो पॉइंट फाइव थ्री की होल पावर थ्री है, प्लस में ज़ीरो पॉइंट फोर सेवन की होल पावर थ्री है। अपान में दिया है zero point zero point five three का होल स्क्वायर माइनस में zero point two four nine one plus में जो है ज़ीरो पॉइंट फोर सेवन का होल स्क्वायर। अब आपको अगर फार्मूला यहाँ पे पता है तो आपका आंसर तुरंत आ जाएगा। तो आप लोगों को, जितने लोगों को फार्मूला पता है वो लोग तो जान गए होंगे। अगर आपको फार्मूला नहीं पता है तो आपको अभी भी आंसर आपका यहाँ पे नहीं आया होगा। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, अभी मैंने आपको एक फार्मूला बताया था ए क्यूब माइनस में ए क्यूब प्लस में B cube, A cube plus में बी क्यूब और अपान में ए स्क्वायर और माइनस में टू ए बी और प्लस में बी स्क्वायर। ये जो दिया हुआ होता है तो इसकी वैल्यू हमारी हो जाती है ए प्लस बी। अभी आप अगर देख पा रहे होंगे तो अभी आपको पता लग गया होगा यहाँ पे ये जो है फार्मूले बेस पे लिखा हुआ है। अगर आप फार्मूला यहाँ पे जानते हैं तो आपका आंसर तुरंत आ जाएगा, तो इसलिए फार्मूला जरूर याद कर लीजिएगा। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे ए की वैल्यू कितना दिया हुआ है ज़ीरो पॉइंट फाइव थ्री और बी की वैल्यू कितना दिया हुआ है four point four zero point four seven. तो ये आपकी वैल्यू जो है ए और बी की दी हुई है। तो आपकी ए और बी की वैल्यू सबसे पहले यहाँ पे फाइंड कर लेनी है। तो ए और बी की वैल्यू आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है कितना कितना दिया है। तो ए इज इक्वल टू हम लिख लेंगे डायरेक्ट यहाँ पे जीरो पॉइंट जीरो पॉइंट में फाइव थ्री दी हुई है, तो जीरो पॉइंट फाइव थ्री यहाँ पे लिख लेंगे ए की वैल्यू। और बी की वैल्यू हमारी कितनी दी हुई है, तो बी की वैल्यू दी हुई है जीरो पॉइंट में कितनी दी हुई है, फोर सेवन दी हुई है, तो हम जीरो पॉइंट में फोर सेवन यहाँ पे लिख ले रहे हैं। तो अगर यहाँ पे देखिए आप ए और बी की वैल्यू जब पता हो गई तो हमें पता है यहाँ पे ए क्यूब प्लस में बी क्यूब अपान में ए स्क्वायर माइनस में two A B plus B square दिया हुआ है, तो इसकी वैल्यू हमारी ए प्लस बी हो जाती है। तो हम डायरेक्ट में इसे जो है जोड़ लेंगे, ए ए प्लस बी हो जाएगा, तो हमारा कितना आ जाएगा वैल्यू। तो हम अगर ज़ीरो पॉइंट फाइव थ्री और ज़ीरो पॉइंट फोर सेवन को अगर ज्वाइंट करते हैं तो हमारा वैल्यू कितना आ जाता है, आ जाता है जीरो, यहाँ पे सात और तीन जोड़ेंगे दस हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, पाँच चार नौ और एक दस हो जाता है। और यहाँ पे वैल्यू में हमारी कितनी आ जाती है, वन आ जाती है, तो हमारी वैल्यू वन आ जाएगी। और वन हमारा बी वाला ऑप्शन दिया है, तो हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा, एक हो जाएगा। तो अगर आपको यहाँ पे फार्मूला पता है तो आपका क्वेश्चन जल्दी से लग जाएगा, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपके सामने दिया है, ये भी काफ़ी ज़्यादा इजी क्वेश्चन आपके लिए है। तो आप इसे कैसे सॉल्व करेंगे ये आपको ध्यान देना है। सबसे पहले आपका जो भी हमने बताया था, अगर आपको कहीं भी one plus one by three या इस प्रकार से कोई भी दिखाई दे रहा है तो सबसे पहले आपको ऐसे सॉल्व करना है। आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे इसमें कई पार्ट दिए हुए हैं, तो आपको पार्ट वाइज याद करना है। आपको सबसे पहले नीचे वाला पार्ट जो कि दिया है दो माइनस एक बटा सात, ये आपको ज्ञात कर लेना है। फिर इसके बाद जो आपका इसकी वैल्यू आ जाएगी, एक वैल्यू आ जाएगी A upon B upon C के रूप में। इस वैल्यू को आपको ए क्रॉस सी ऐसे लिख देना है, जैसे हमने भी बताया था, A cross C upon B हो जाएगा। फिर आपकी एक वैल्यू यहाँ से ये प्राप्त हो जाएगी, जब ये प्राप्त हो जाएगी तो आपका एक बटे में कुछ आ जाएगा, A upon B upon C के रूप में फिर से आ जाएगा। तो वही आपको सॉल्व कर लेना है। तो चलिए सॉल्व करके आपको बता देते हैं कैसे सॉल्व होगा। तो सबसे पहले आपको जो दिया हुआ एक पार्ट ये वाला ले लेना है, दो माइनस एक बटा सात। तो दो माइनस एक बटा सात को आप जब सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा सात हो जाएगा लासा, और सात दूनी चौदह माइनस एक कितना हो जाएगा तेरह बटे सात।
तो तेरह बटे सात हमारा ये हो जाएगा वैल्यू। अब इस वैल्यू को हम अगर एक बटे यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, अगर हम देखें तेरह बटे सात आया इसका वैल्यू, तो यहाँ पे एक बटे में दो माइनस एक बटा सात है, तो हम इसे एक बटे में और दो माइनस एक बटे सात के जगह पे कितना लिखेंगे, तेरह बटे सात लिख देंगे। अब ए अपान बी अपान सी है तो इसे ऊपर लेकर के जाएंगे तो हमारा कितना हो जाएगा, सात बटे तेरह हो जाएगा। तो ये हमारा वैल्यू हो जाएगा किसका, इस पूरे का। तो इस पूरे के जगह पे हम पूरे के जगह पे क्या लिख देंगे, सात बटे तेरह लिख देंगे। तो तीन माइनस एक बटे जो है, एक बटे में कितना आया था, एक बटे में दो माइनस सात, इतना इसकी वैल्यू कितनी आई थी हमारी, इसकी वैल्यू आई थी तेरह बटे सात आई थी। तो ये हमारा वैल्यू हो जाएगा सात बटे तेरह आई थी, सॉरी। तो इस पूरे की जगह पे हम क्या लिख देंगे, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा ये वाला जो हमारा वैल्यू कितना आया था, सात बटे तेरह आ गया था, तो सॉरी हाँ सात बटे तेरह आ गया था। तो अब हम अगर इसमें रखना चाहें तो अब हम इस, इसमें पूरे के जगह पे क्या लिख देंगे, सात बटे तेरह लिख देंगे। तो हमारा वैल्यू क्या आ जाएगा, तीन माइनस सात बटे तेरह आ जाएगा। अब तीन माइनस सात बटे तेरह को अगर हम सॉल्व करेंगे तो हमारी कितनी वैल्यू आ जाएगी, हमारी वैल्यू आपके सामने यहाँ पे देख रहे हैं, सॉल्व करेंगे अगर हम तो इसकी वैल्यू तेरह लासा हो जाएगा, तेरह तिया उनतालीस हो जाएगा और माइनस में सात। अब उनतालीस में से अगर सात जाता है तो कितना बच जाता है, बत्तीस, और बत्तीस बटे कितना आ जाएगा, तेरह आ जाएगा। अब बत्तीस बटे जब तेरह आ गया तो हमारा अब वैल्यू क्या प्राप्त हुआ, एक बटे बत्तीस बटे तेरह प्राप्त हो गया। अब एक बटे बत्तीस बटे तेरह है तो इसे तेरह को ऊपर ले जाएंगे तो हमारी वैल्यू क्या आ जाएगी, तेरह बटे बत्तीस आ जाएगी। तो यही हमारा आंसर हो जाएगा, तेरह बटा बत्तीस हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, जो कि हमारा कहाँ पे दिया हुआ है, हमारा दिया हुआ है बी वाला ऑप्शन, तो बी वाला ऑप्शन हमारा एकदम से राइट हो जाएगा। तो ये आपका आंसर हो गया। आइए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो आपको इन सारे क्वेश्चंस में सबसे पहले तो ये ध्यान देना है कि आपको सॉल्व कहाँ से करना है, तो सबसे पीछे से आपको सॉल्व करना है, जो कि आपको आसानी से सॉल्व होता चला जाएगा। तो फिर आगे बढ़ेंगे अगर हम अगले क्वेश्चन की तरफ, तो अगला क्वेश्चन हमारा यहाँ पे देख पा रहे हैं बोडमास के रूल से आ गया। तो ये आपको इसमें बोडमास का रूल लगाना पड़ेगा। और यहाँ पे भी ये, ये भी क्वेश्चन जो आपका है ये भी बोडमास रूल से है। तो ये क्वेश्चन तो आपको अपने आप करना है और एच डब्ल्यू में आपको दिया गया है, एच डब्ल्यू में करके आपको इसका आंसर हमें कमेंट में बताना है, जैसा कि हम रोज़ आपको एक क्वेश्चन देते हैं और इसका आंसर आप ज़रूर कमेंट में बताइएगा। तो ये वाला जो क्वेश्चन हम आपको कराए दे रहे हैं और ये क्वेश्चन आपको होमवर्क के तौर पे दिया जा रहा है। तो आपको देखते हैं यहाँ पे पहला वाला जो क्वेश्चन है आपको बोडमास के रूल से क्या बताया गया था। अगर आप हिंदी में जानना चाहते हैं, अगर आप इंग्लिश में बोडमास का रूल नहीं जानना चाहते हैं, आपको डायरेक्ट हिंदी में जानना है, तो हिंदी में आपको याद रखना होगा भागु जो घा, भागु जो घा। इसका मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब होता है भा से भाग होता है, गु से गुणा हो जाता है, जो से जोड़ हो जाता है और घा से घटाव हो जाता है। तो ये आपका हो जाएगा भाग गुणा जोड़ घटाव। इसका मतलब क्या हुआ, अगर आपके सामने ऐसे भाग गुणा जोड़ घटाव सब कुछ आ रहा है तो सबसे पहले आप भाग करेंगे, उसके बाद में आप गुणा करेंगे, उसके बाद में आप जोड़ करेंगे, फिर घटाव करेंगे। तो उसी फार्मूले से आपको यहाँ पे लगाना है। सबसे पहले यहाँ पे देखिए भाग गुणा जोड़ घटाव सबका निशान दिया है, तो भागु जो घा से मैंने बताया सबसे पहले आपको भाग करना है। अगर आप भाग कर लेते हैं उसके बाद में आपको गुणा कर देना होता है, गुणा के बाद में आपको जोड़ करना है, फिर आपको घटाव करना है। तो ये आप ध्यान देंगे तो आपका आंसर आएगा, अदरवाइज आपका आंसर गलत हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं, लगा के इस क्वेश्चन को सॉल्व करके देख लेते हैं एक बार।
तो जब सॉल्व करेंगे तो सबसे पहले देखिए भाग का निशान कहाँ दिया है, क्योंकि हम जानते हैं सबसे पहले भाग करते हैं। तो भाग करेंगे तो भाग का निशान यहाँ पे दिया है तिरसठ बटे सात, और तिरसठ बटे सात जब आप करते हैं तो कितना होता है, कितना होता है, सात नवा तिरसठ होता है, तो नौ आ जाता है। तो यहाँ पे हम तिरसठ बटे सात, तिरसठ भागे सात के रूप में हम क्या लिख लेंगे, नौ लिख लेंगे। तो हमारा क्या आ जाएगा यहाँ पे, पच्चीस गुणे पच्चीस और गुणे में तिरसठ बटे सात को नौ लिख लेंगे और प्लस में सत्ताईस और माइनस में दो। अब हम, अब हमें पता है कि भाग के बाद क्या होता है, गुणा होता है। तो जब हम पच्चीस को नौ से गुणा करेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, पाँच नवा पैंतालीस हो जाता है, नौ पच्चीस पैंतालीस, चार नौ दूनी अट्ठारह और चार कितना हो जाता है बाईस, दो सौ बाईस, दो सौ पच्चीस हो जाता है। पच्चीस को अगर नौ से गुणा कराएंगे, अब चूंकि हमें पता है पहले भाग फिर गुणा, तो हमने पहले तो भाग कर लिया, भाग के बाद हमने गुणा कर लिया। गुणा करने के बाद यहाँ पे फिर से वैसे उतार लेंगे। फिर आपको पता है भाग गुणा के बाद जोड़ आ जाता है, तो हम तब इसे जोड़ लेंगे। तो जोड़ेंगे तो हमारी कितनी हो जाएगी वैल्यू, दो सौ पच्चीस और प्लस में सत्ताईस और माइनस में दो। अब हमारा अगर इसे जोड़ लेते हैं इसको, तो जोड़ लेंगे तो हमारा कितना हो जाएगा, सात पाँच बारह हो जाएगा, दो दो चार और एक पाँच हो जाएगा और दो हो जाएगा, दो सौ बावन माइनस दो, दो सौ बावन में से जब दो हम घटा देंगे तो हमारी वैल्यू कितनी आ जाएगी, दो सौ पचास। तो ये हमारी वैल्यू हो जाएगी। अगर आप यहाँ पे भाग गुणा जोड़ घटाव का नियम नहीं लगाते हैं तो ये आपका आंसर गलत हो जाता है। तो हमारा डी वाला ऑप्शन में आ रहा है दो सौ पचास, तो ये हमारा आंसर एकदम से करेक्ट हो जाएगा। तो इसका आपको आंसर हमें कमेंट में बताना है, इस वाले क्वेश्चन का आपको ये वाला क्वेश्चन हमें कमेंट में आंसर करके बताना है इसका। तो आपके सामने एक और क्वेश्चन है, ये भी काफ़ी ज़्यादा इजी क्वेश्चन है, आपको देखते ही अगर आपका जो है आप जानते होंगे तो आंसर इसका आ गया होगा देखते ही। तो आइए इसे सॉल्व कर लेने। आपको बता दिया है मैंने पहले ही कि आपको भाग गुणा जोड़ घटाव का नियम याद रखना है। सबसे पहले गुणा कर, पहले भाग करना है, फिर गुणा करना है, फिर जोड़, फिर घटाव। तो इसमें सब भाग दिया नहीं है तो क्या करेंगे, गुणा करेंगे। गुणा जो जितने जिसके जिसके बीच में गुणा दिया है गुणा कर लेंगे। फिर हम अगला टर्म जो है जोड़ करेंगे, क्योंकि जोड़ भी नहीं दिया है उसके बाद हम घटाव कर लेंगे। तो आइए सॉल्व कर लेते हैं हम इसे। तो जैसे ही सॉल्व करेंगे तो हमारे सामने क्या आ रहा है, सबसे पहले तो गुणा करना है और मॉड आपको याद रखना है, मॉड भी दिया है। मॉड में जो भी वैल्यू आपकी आती है वो हमेशा पॉजिटिव आती है, चाहे जैसी हो। अगर आपको मॉड में कोई निगेटिव दिया है तो बाहर आएगी तो आपकी पॉजिटिव हो जाएगी वैल्यू। ये आपको ध्यान देना है, मॉड की वैल्यू जो भी होगी आपकी पॉजिटिव ही आनी है, मॉड की वैल्यू आपकी कभी निगेटिव नहीं आती है। तो आपको देखते हैं यहाँ पे सॉल्व करते हैं तो मॉड लगा लेंगे और यहाँ पे दो का गुणा दो से होगा तो चार हो जाएगा, माइनस का निशान है माइनस लगा लेंगे, तीन का गुणा दो से हो जाएगा छः हो जाएगा और फिर माइनस दिया है माइनस लगा लेंगे, दो का गुणा चार से हो जाएगा तो कितना हो जाएगा आठ हो जाएगा। अब इसे हम फिर से सॉल्व करेंगे तो चार और माइनस फिर भाग फिर गुणा फिर जोड़ फिर घटाओ, चूँकि जोड़ दिया नहीं है तो घटाओ है तो घटाव को सॉल्व कर लेंगे। तो जो आठ और छः को जो है जोड़ेंगे, चूँकि घटाव है तो माइनस माइनस प्लस हो जाता है तो कितना हो जाएगा माइनस में आठ छः चौदह हो जाएगा और मॉड में लगा दिए। अब यहाँ पे प्लस और माइनस है तो प्लस माइनस क्या हो जाता है माइनस हो जाता है, यानी घट जाएगा यहाँ पे। तो चौदह में से जो है दस चार जाएगा तो कितना बचेगा हमारा दस बचेगा, चूँकि माइनस में आएगा।
और हमें पता है कि जो भी वैल्यू हमारी माइनस में आती है, मॉड की वैल्यू हमारी हमेशा पॉजिटिव में हो जाती है, चाहे जो भी दी हुई हो। तो हमारा माइनस दस मॉड में है तो हमारा वैल्यू क्या आ जाएगा, टोटल वैल्यू हमारा आ जाएगा टेन आ जाएगा, ये हमारा पॉजिटिव में, ये हमारा आंसर हो जाएगा। और आंसर हमारा कहाँ पे दिया है, आंसर दिया है बी वाला ऑप्शन, तो ये वाला बी वाला ऑप्शन आपका एकदम से करेक्ट हो जाएगा। तो उम्मीद है आपको ये सभी क्वेश्चंस अच्छे से आगे होंगे। आपको ऐसे डेली सात बजे क्लास दी जाती है, पर डे आपकी मैथ्स की क्लास आती रहती है। तो आप पर डे जो है मैथ्स की क्लास सुबह सात बजे जो है चैप्टर वाइज सोल्यूशन पाते रहते हैं और आपको अच्छे से तैयारी कराई जा रही है। तो प्लीज़ जो है इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स इस वीडियो से जुड़ सकें और इसका फ़ायदा ले सकें। तो प्लीज़ मेरे प्यारे स्टूडेंट्स इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए और लाइक भी करते रहिएगा। लाइक करने में आप कंजूसी ना कीजिए। और फिर आप सात बजे रेगुलर बने रहिएगा हमारे मैथ्स के क्लास के साथ और आपको फिजिक्स केमिस्ट्री की भी क्लासेस दी जाती हैं। तो फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। और ऐसे ही हमारे साथ जुड़े रहिए और रेगुलर की वीडियो देखते रहिए। आपका गवर्नमेंट कॉलेज टॉप कॉलेज कोई नहीं रोक सकता। तो फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। जय हिंद जय भारत।